मेरी जानकारी है कि वहाँ प्रशांत किशोर का कोई अल्पसंख्यक समुदाय का उम्मीदवार होने जा रहा है। जगदानंद सिंह को उनके घर में ही परिवारवाद जो है ना, इसको हम वहाँ तहस नहस करेंगे और ये वहाँ भी हम हरा कर दिखाएंगे। माने जीतेंगे तो कह ही रहे हैं, वो ये दम है उनका कि जीतन राम मांझी जो केंद्रीय मंत्री अभी हैं, उनका इमामगंज सीट है, तो वहाँ भी उनको घर में ही हराएंगे।
चारों सीट पर जीतने का दावा कर रहे हैं।
हाँ, वो चारों सीट में तीन सीट तो कहते हैं कि हम हराकर हैं, इस सीट में जीतने का दावा और इस सीट में हराने का दावा भी कर रहे हैं।
नमस्कार, बिहार तक देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अनिकेत कुमार। देखिए, दशहरा खत्म हो चुका है और दशहरा के बाद बिहार में होने वाले चार सीटों पर उपचुनाव को लेकर के राजनीति तेज है, सियासत गर्म है। कौन सीटों से कौन चुनाव लड़ेगा ये बिहार तक की टीम आपको पहले बता चुकी है। लेकिन इन दिनों बिहार की राजनीतिक गलियारे में बाई इलेक्शन को लेकर के क्या चर्चाएं चल रही है, इन सभी मुद्दों पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए senior senior journalist Arun Pandey sir हैं। हम इनसे बातचीत करेंगे। सर, सबसे पहले तो आपका बिहार तक पर स्वागत है।
धन्यवाद आपको भी।
बाई इलेक्शन बिहार में चार सीटों पर होने वाला है, क्योंकि उन चार सीटों के जो विधायक है वो सांसद बने थे। आ, पहले इसको लेकर के चर्चाएं थी, लेकिन अब प्रशांत किशोर की पार्टी बन गई है। प्रशांत किशोर ने बड़ा दावा कर दिया है, तो बाई इलेक्शन वाकई दिलचस्प हो गई है। फिलहाल बिहार की राजनीतिक गलियारों में बाई इलेक्शन को लेकर क्या कुछ चर्चाएं हैं, ये हम सबसे पहले जानने की कोशिश करेंगे।
देखिए, बाई इलेक्शन जब भी होता है तो जो सीट जिसकी होती है उस सीट पर फिर जीतने की चुनौती होती है। और ख़ास करके जब बाई इलेक्शन में जो सत्तारूढ़ दल होता है, जो सरकार होती है, उसको रहता है कि वो सीट सब हम जीतें। बिहार में असेंबली की जो स्थिति अभी है उसमें जितना कम अंतर से सरकार चल रही है, यहाँ असेंबली में जादुई आंकड़ा 122 होता है और अभी चार सीट खाली हुई है। हालांकि इसमें एक ही सीट है एनडीए की, बाकी सीट महागठबंधन की है।
बाकी तीन सीट महागठबंधन।
तो इस हिसाब से आप कहेंगे कि महागठबंधन की ताकत घटी है। और अब अगले साल विधानसभा के चुनाव होने हैं नवंबर 2025 में। उसके पहले ये चार सीट को मैं मानता हूँ कि खासकर अभी एक नया प्लेयर आ गए हैं बिहार के राजनीतिक मैदान में, प्रशांत किशोर, जिनकी 2 अक्टूबर को पार्टी लॉन्च हुई।
पहले कोच की भूमिका में रहते थे, अब खुद खिलाड़ी बन गए।
हाँ, अब तो पहले रणनीतिकार थे, अब खुद पार्टी के निर्माता ही हैं कहिए। भले ही वो अध्यक्ष, कार्यकारी अध्यक्ष नहीं बने हैं, लेकिन मैं तो मानता हूँ ये रिमोट कंट्रोल उसी तरह से है जैसे कांग्रेस पार्टी में भले खड़गे साहब अध्यक्ष हैं, ये सारा रिमोट किसके जिम्मे है?
सोनिया गांधी, राहुल गांधी।
हाँ, तो यहाँ तो प्रशांत किशोर जो चाहते हैं वही होगा, भले ही मनोज भारती जी अध्यक्ष हैं। अब रही बात ये चुनाव जो चार सीट है, इसमें ये चार सीट में ही ये दिख जाएगा या कहिए कि प्रशांत किशोर की क्या ताकत बनी है। दो साल में जैसा वो अभी दम भरते हैं, दावा करते हैं कि जो अगला चुनाव होगा उसमें उन्हीं की सरकार बनेगी और एनडीए जो सत्तारूढ़ दल है उससे मुकाबला उन्हीं से होगा, राजद कहीं नहीं होगा। तो अब इस चुनाव में तो उपचुनाव में देखना है कि राजद की एक सीट है आपको बेलागंज की सीट, जो सुरेंद्र यादव बाहुबली हैं, यही छवि है उनकी, एमपी हो गए।
हम्म। हम्म।
अब वो सीट से उपचुनाव होगा तो अभी तक तो चर्चा थी कि उनके सुपुत्र लड़ेंगे।
बेटे हाँ।
हाँ अब वहाँ प्रशांत किशोर राजद का जनाधार क्या माना जाता है? माना जाता है एम बाई।
हम्म।
एम बाई को वहाँ ध्वस्त करना है, दरकाना है, ये लक्ष्य है प्रशांत किशोर की।
मतलब वो
मेरी जानकारी है कि वहाँ प्रशांत किशोर का कोई अल्पसंख्यक समुदाय का उम्मीदवार होने जा रहा है।
हम्म।
तो एम बाई में ही यही है रणनीति प्रशांत किशोर की कि चुनाव में यदि हम बिहार में जो पिछले जब से नीति लालू प्रसाद मुख्यमंत्री बने और उसके बाद सत्ता में रहें या विपक्ष में रहें, राजनीति की एक धुरी बने हैं और उसमें उनका एम बाई मुस्लिम यादव ही मेन जनाधार है। साढ़े चौदह परसेंट यादव जो पिछड़ी जाति में सबसे अधिक आबादी वाला है और उसके बाद अठारह परसेंट मुसलमान। मतलब राजद का एक जनाधार माना जाता है कि बत्तीस, साढ़े बत्तीस परसेंट।
मतलब प्रशांत किशोर जो है वो कहीं ना कहीं बाई इलेक्शन में ही अपनी ताकत दिखाने की पूरी तैयारी कर रहे हैं, वो 25 के इलेक्शन का इंतजार नहीं कर रहे हैं।
तो पच्चीस का तो इंतज़ार सब कर रहा है, लेकिन संजोग ऐसा है कि यही लिटमस टेस्ट जो मैंने आपसे बात की, मैं तो वो स्ट्रेटजी बता रहा था कि वो महाराजगंज में, यहाँ बेलागंज में जो राजद का एम बाई है उसको तोड़ना है।
हम्म। तोड़ने के लिए एम उसको एम को उतारेंगे वो।
हाँ अब वो एक लालू परिवार पर मतलब राजद में परिवारवाद की बात होती है, उसका एक जीवंत उदाहरण रामगढ़ सीट भी बनी है, जहाँ कभी जगदानंद सिंह एमएलए हुआ करते थे, एमपी हुए, फिर उनके पुत्र एमएलए हुए, फिर एमपी हो गए।
फिर सुधाकर सिंह,
अब वहाँ से उनका सुपुत्र, आपको याद होगा, जदयू छोड़ करके वो फिर राजद ज्वाइन कर लिया उनका लड़का, उसी को कैंडिडेट बनाना है। प्रशांत किशोर ने वहाँ उस राजद के परिवारवाद पर भी चोट करने की ठानी है।
क्या कहा है प्रशांत किशोर ने रामगढ़ की सीट को लेकर?
कहा है कि देखिए, कहा है कि ये तीन से जगदानंद सिंह को उनके घर में ही परिवारवाद जो है ना, इसको हम वहाँ तहस नहस करेंगे और ये वहाँ भी हम हरा कर दिखाएँगे। माने जीतेंगे तो कह ही रहे हैं, वो ये दम है उनका कि जीतन राम मांझी जो केंद्रीय मंत्री अभी हैं, उनका इमामगंज सीट है, तो वहाँ भी उनको घर में ही हराएँगे। अभी वहाँ भी परिवारवाद है।
मतलब प्रशांत किशोर ने ये ठान लिया है कि मांझी को उनके घर में हरा देंगे।
मांझी को उनके घर में हराना है, जगदानंद सिंह को उनके घर में हराना है और सुरेंद्र यादव को बेलागंज में हराना है। ये तीन तो है। और जहाँ तक एक चौथी सीट हो गई जो तरारी, तरारी माले की सीट है।
तरारी।
अब वहाँ ये कह रहे हैं कि देखिए कैंडिडेट कौन होगा, अभी बीजेपी वहाँ लड़ेगी तो कैंडिडेट तो अभी उधार पैंचा का काम हो रहा है, ये मैं बात नहीं कह रहा हूँ, ये प्रशांत किशोर की कही बात मैं कह रहा हूँ।
हम्म, क्या कहा प्रशांत किशोर ने?
तो कहा कि ये तो सुनील पांडे बाहुबली छवि है उनकी, उनका सुपुत्र ज्वाइन किया है दोनों बीजेपी। तो आप अभी मान लीजिए कि सुनील पांडे का सुपुत्र लड़ता है तो उसका हारना तय है, वहाँ उन्होंने हारना तय की बात की और इन तीन जगह कहा कि हराकर बाज आएंगे।
हम्म,
तो प्रशांत किशोर का ये दावा, संकल्प कितना काम आता है, लेकिन अब सिर्फ चुनाव आयोग से डेट का इंतज़ार है। सारी पार्टियां अपनी तैयारी कर चुकी है, कैंडिडेट भी तैयार हैं, अपने क्षेत्र में सब लोग घूम भी रहे हैं। लेकिन अब इंतज़ार, जो बात आपने कही कि अब दशहरा बीत गया, अब तो ये उपचुनाव किसी भी दिन झारखंड असेंबली सीट का जो चुनाव हो ना झारखंड का, उसके साथ ये चार सीटों के लिए भी यूपी में भी दस सीट के लिए चुनाव होना।
मतलब आजकल में ही कभी भी।
हाँ, इस सप्ताह में तो तय है कि उपचुनाव की तिथि की घोषणा होगी उसमें।
और प्रशांत किशोर चारों सीट पर जीतने का दावा कर रहे हैं,
हाँ हाँ, वो चारों सीट में तीन सीट तो कहते हैं कि हम हराकर हैं, इस सीट में जीतने का दावा और इस सीट में हराने का दावा भी कर रहे हैं।
मतलब तीन सीट पर जीतना और एक सीट पर हराने का दावा।
हाँ, मतलब कुल मिला जुलाकर प्रशांत किशोर इस बार के उपचुनाव में रनर और विनर, यही ना होता है कि who is the winner who is the runner.
हम्म हम्म
तो प्रशांत किशोर अपनी ताकत इस रूप में दिखाएंगे। अभी तक तो बिहार में दो ही गठबंधन न है, एक तरफ एनडीए, दूसरा महागठबंधन।
हम्म इंडिया और एनडीए।
अब उसमें प्रशांत किशोर की पार्टी jansuraj का सामने आना, अभी सबको की निगाह टिकी है कि प्रशांत किशोर ने क्या दमखम है बिहार में राजनीति में, जो जात की सच्चाई है उसको कितना हमला करते हैं। वो तो कहते हैं कि आप लोग जात की बात करते हैं, ये जाति का भी बंधन टूटा है और मेरा कैंडिडेट भी तो कोई जात का ही ना होगा कि कोई जात से बाहर होगा। हाँ, वो बताते हैं कि उनके कैंडिडेट में जात से अधिक काबिलियत दिखेगी।
मतलब जो जात और प्लस काबिलियत दोनों में होगा उनको।
माने मेरी प्राथमिकता ये प्रशांत किशोर का है कि काबिलियत, कैंडिडेट की काबिलियत उनकी प्राथमिकता होगी, न सिर्फ पार्टी पदाधिकारी बनाने में बल्कि कैंडिडेट भी जो आप देंगे उसमें भी। इसी आधार पर अभी उन्होंने कार्यकारी अध्यक्ष की घोषणा की। अभी तो उनकी एक पूरी जो पार्टी पंद्रह या बीस पच्चीस सदस्य बननी है उसकी भी घोषणा होनी है। तो कुल मिला जुलाकर अभी सबों की निगाह टिकी है कि उपचुनाव के डेट की घोषणा कब होती है और प्रशांत किशोर अपनी ताकत किस हद तक दिखाते हैं।
ठीक है, तो देखिए प्रशांत किशोर आ, इस चुनाव में एक बहुत बड़ा चर्चा का केंद्र होने वाले हैं, क्योंकि प्रशांत किशोर ने यह दावा कर दिया है कि चार में से तीन सीटों पर जीत दर्ज करेंगे और एक सीट पर हराने का काम करेंगे। इन सब के बीच प्रशांत किशोर तमाम पार्टियों के गढ़ में हराने का दावा कर रहे हैं। अब देखना है कि जब अगले दो महीने के अंदर में संभवतः उपचुनाव के नतीजे भी आ जाएंगे, उपचुनाव में प्रशांत किशोर कितने बड़े फैक्टर होते हैं और 25 से पहले प्रशांत किशोर की एंट्री किस तरीके से होती है, देखना वाकई दिलचस्प होगा। अनिकेत कुमार, बिहार तक, पटना।